मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. नई दिल्ली में चाकूबाजी की एक और दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। यहां पर तीन हजार रुपए के लिए बीच बाजार में लोगों के भीड़ के सामने युवक को चाकू से गोदकर मौत के घाट उतार दिया। पीड़ित पर आरोपी युवक ताबड़तोड़ करीब 15 से 20 बार चाकू से वार करता रहा और पास में ही मौजूद लोग उसे देखते रहे। थोड़ी देर बाद कुछ लोग दौड़कर आए और आरोपी को रोका और उसके हाथ से चाकू भी छुड़ाया। रोंगटे खड़े कर देने वाली ये वारदात की वीडियो भी सामने आई है। दरअसल दिल्ली के तिगरी थाने इलाके में बुधवार की सुबह चाकूबाजी की घटना हुई। पुलिस को पीसीआर कॉल मिली थी कि युवक को चाकू मारे गए हैं। मौके पर पहुंची पुलिस ने गंभीर अवस्था में घायल 21 साल के यूसुफ अली को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया था। यहां उसकी मौत हो गई है इलाज के दौरान। वहीं इस चाकूबाजी की घटना का वीडियो सामने आया और इसमें साफ नजर आ रहा है कि तिगरी थाना इलाके में एक दुकान के बाहर खून से लथपथ यूसुफ सड़क पर पड़ा हुआ है और आरोपी शारुख उस पर ताबड़तोड़ चाकू से हमला कर रहा है। आसपास खड़े लोग शाहरुख को रोकने का प्रयास करते हैं, लेकिन वह रुकता नहीं है। इधर जमीन पर पड़ा हुआ यूसुफ जैसे ही तैसे हिम्मत जुटाकर शाहरुख के वार से खुद को बचाने की कोशिश करता है, मगर वो असफल रहता है। जैसे ही मौका मिलता है आसपास खड़े लोग डंडा लेकर शाहरुख की ओर दौड़ते हैं और उसका हाथ पकड़ लेते हैं और एक व्यक्ति हाथ में डंडे लेकर आता है और जिस हाथ में शाहरुख चाकू पकड़ा हुआ होता है उस पर जोर से डंडा मारता है। आरोपी के हाथ से चाकू छूट जाता है। फिर डंडे से वह शख्स चाकू को शाहरुख के हाथ से दूर कर देता है। इसके बाद भीड़ शाहरुख की पिटाई भी करती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पीड़ित पिता शाहिद अली ने पुलिस को बताया है कि तीन चार दिन पहले ही उनके बेटे यूसुफ ने शाहरुख नाम के युवक से तीन हजार रुपये उधार लिए थे। अब शाहरुख उधार दी गई रकम वापस मांग रहा था। तीन चार दिन पहले शाहरुख ने बेटे को धमकी भी दी थी। पिता शाहिद ने पुलिस को बताया कि बुधवार सुबह शाहरुख ने बेटे पर चाकू से हमला कर दिया और उसकी हत्या कर दी। पुलिस के मुताबिक शाहरुख ने यूसुफ की चाकू से गोदकर हत्या कर दी है। यूसुफ के पिता शाहिद शिकायत पर आरोपी के खिलाफ हत्या का केस दर्ज कर लिया गया है और मामले की आगे जांच पड़ताल की जा रही है।